अच्छा, ये बताइए कि अब आप लोग ये इस आंदोलन को कैसे आगे ले जाएंगे? हम लोगों ने दिखाया कुछ तारीखें जो दी गई हैं अलग अलग जगहों पर, दिल्ली में भी एकजुट होंगे, फिर उनतीस नवंबर के लिए ट्रैक्टर रैली का भी आयोजन है, तो ये तीनों कृषि कानूनों की वापसी के ऐलान के बाद भी ये सब कार्यक्रम होगा?
उन्नीस ये ये नहीं नहीं ये है कि ये पहले ही प्रस्तावित थे एक सारी चीजें और सरकार ने एक तरफा वो कर दिया, तीन कानून कानून हमने मान लिए कि वे पार्लियामेंट में दो तीन तारीख तक आ जाएंगे अगर सरकार ठीक रही, क्योंकि हम भी ये देखना चाह कि इसका विरोध कौन करता है, क्योंकि अब दोनों चाह रहे, सरकार भी चाह रही, विपक्ष चाह ही रहा है, तो उसमें क्लियरिटी है कि वो हो जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब दूसरा, हम जाएं तो जो मुकदमे हैं उसका भी तो हम बातचीत करके सरकार से जाना चाहते हैं।
हम्म।
MSP का भी एक बड़ा सवाल है, उस पर भी सरकार की क्लियरिटी हो जाए एक बार।
हम्म। हम्म।
और जो वहां पे पार्लियामेंट पे जाने का है वो उन रास्तों से है जो रास्ते भारत सरकार ने कहा कि हमने खोल दिए दो रास्ते।
हम्म।
हमने ये कहा कि रास्ते नहीं खुले और उन्हें बंद कर रखा, लेकिन उन्होंने फर्जी कागज कोर्ट में पेश किए कि हमने खोल दिए। भाई हम खुले रास्ते से जाना चाहते हैं, जहां पुलिस रोकेगी हम वहीं रुक जाए, क्योंकि रास्ते तो हमको पता है कि पुलिस वहीं रोकेगी, बैरिकेटिंग आज भी लगी हुई है, वहां रोकेगी हम वहीं रुक जाएंगे जहां वे रोकेगी।
हम्म। हम्म।
तो पार्लियामेंट पे ना वे जाने देने के, क्योंकि रास्ते खुले हुए ही नहीं। हमने सिंघू बॉर्डर से नहीं कहा कि हम वहां पर जाएंगे, उन्होंने टिकरी बॉर्डर और अपना गाजीपुर बॉर्डर से कहा कि हमने रास्ते खोल दिए, क्लियर है हमारी तरफ से, किसान न रोक रखे। हमने कहा कि रास्ते सरकार न रोक रखे, अगर रास्ते खुले हुए हैं तो भाई हमारा भी जाने का हक है, हम भी पांच सौ लोग चले जाएंगे वहां पे।
हम्म। अच्छा ठीक है साहब जी।
लेकिन ये कोई बड़ा बहस का सवाल नहीं है। सवाल ये है कि सरकार सरकार ने कानून वापसी लेने की बात प्रधानमंत्री जी ने की, तो अब ये MSP पर इस पर बातचीत करना, उनकी कमेटी है जो पहले कमेटी आती थी उसमें कई मंत्री रहते थे, अधिकारी उनके रहते थे, अपने लोग रहेंगे बैठ के, और अगर ये निपटाना चाहते हो तो ये अब निमट सकता है।
हम्म। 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 ये आप बड़ी बात कह रहे हैं कि निपट सकता है, नया साल किसानों का अपने घरों में मन सकता है।
बिल्कुल, नया साल तो बहुत दूर की बात है, नए महीने में ही, तो लास्ट का महीना है।
दिसंबर में ही, क्या बात है, कम से कम ठंड से हमारे किसान बच जाएंगे।
हाँ, दिसंबर में ही।
लेकिन ये अब चलिए ये बताइए कि ग्यारह Round पिछली बार बातचीत हुई थी tikait साहब, ग्यारह Round, इस बार आपको क्या लग रहा है, क्या ऐसा नया है जिसकी वजह से बातचीत से फैसला निकल जाएगा?
हाँ, नहीं बिल्कुल, हाँ, क्या ग्यारह Round
क्योंकि पिछली बार भी ग्यारह Round बातचीत की थी, कोई समझौता तो होता नहीं था, हम लोग सुबह से शाम तक इंतजार करते थे, फिर शाम में होता था कि जी
तो क्या नहीं, ग्यारह राउंड बातचीत होती थी, जो हमने ग्यारह राउंड की बातचीत में कहा कि ये काले कानून हैं, इनको वापसी ले लो।
हम्म।
भाई इनके ग्यारह महीने बाद में उनकी समझ में आई कि हाँ ये काले कानून थे, ये वापसी लेने चाहिए। वही तो वापसी लिए जो हमने ग्यारह महीने पहले कहा था।
हम्म।
क्योंकि इनके जो सलाहकार हैं, ये सलाहकार ठीक नहीं इनके पास में। सलाहकार इन्होंने व्यापारी रख रखे, सलाहकार किसी गांव के आदमी को रखेंगे जो धरातल पर काम कर रहा तो बहुत सहूलियत हो जाएगी इनको। इनको सलाहकार जिस भी विभाग में इनको काम करना है उसके रियलिटी के सलाहकार रखने चाहिए, जो ग्राउंड रिपोर्ट जिनके पास में हो उनको सलाहकार रखना चाहिए।
हम्म।